असलाम लेकूम असलाम लेकूम कैसी हो लाइबा? ठीक क्या कर रही हो? ने? वो मैं बैठी हूँ अच्छा, आप लाइबरेरी गई थी? येस मज़ा आया आपको? बहुत मज़ा आया कितनी बारिश हो रही थी ना? हां जी अच्छा, आज अब स्कूल नहीं गई? नहीं कभी खराब थी अच्छो, आपकी तब भी खराब थी अब आप ठीक हो गई हो? येस ओके, तो वीडियो को स्टार्ट करें? येस चलो, लेट्स स्टार्ट हेलो गाइज तो सब लोगो बताती चलूँ कि मैं हम लोग गए थे लाइब्रेरी तो मैंने सोचा कि वाइ नॉट ये मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ अपना विजिट तो बिसिकली ये जो लाइब्रेरी है इसके जो रोड से हैं, बिलकुल इस उनसान से अलाके में है, एक गाउं में बनी हुई है साथ पंजाब में बेसिकली ये है और ये इफ आम नॉट रॉंग साथ पंजाब एशिया की सबसे बड़ी परसनल लाइब्रेरी है तो इसका ये रोड देखने, रोड नहीं अच्छे इसके, लेकिन अगर आप मैं फर्स टाइम गई थी तो मुझे लगा कि आप में ही कोई होगी कोई छोटी सी होगी, जितना हम लोग सुनते थे लेकिन मैं एंटर ओरी हूँ मैं आपको दिखाती हूँ, ये थी स्टार्ट इतना अच्छा हुआ एक तो आप देख रहे हैं कितने नीचन क्लीन क्लाउड थे स्काय था तो ये एंटर ओर यूम है आप देखते हैं ये छोटा आसा एक लेक्टाइब बनी हुई है और आप ग्रीन रिजेक करें हर एक अपना इंटरेस्ट होता है किसी भी चीज को बनाने का किसी भी स्टीज को स्टार्ट लेने का तो ये देखें मैं अंदर एंटर हो गई हूँ ये स्टार्ट से ये आप देखें बुक्स की कलेक्शन और ये कुछ कैलिग्राफी लगी है और ये स्टार्ट में लोगों ने शूरा एक भी रखा हुए और बाइर ही शूरा था अरके अंदर एंटर होना होता है एक बड़ा पीसफुल सा महोल था बड़ा अच्छा लग रहा था अब बड़ा अच्छा लग रहा था अब लू और अट वाज अट वाज एक्स्पिनियंस फोर नी नाओ आम एंटरिग इन एन हाल और मेरा चोई एक कॉंसेप्ट था के छोटी सी परस्नल लाइबरी किसी की हो सकती है चंद किताबें होंगी बड़ाट आइवस सर्प्राइज आइवस अमेज तो सी वंडर्फूल क्लेक्शन उफ आल टाइप्स ऑफ बुक्स अदब की भी थी इसलामिक लिटरेचर भी था फिक्का की भी थी हदीश की भी थी आपको उर्दू नौवल्स की भी मिल जाती हैं इंग्लिश पोईट्री भी थी इंग्लिश नौवल्स भी थे डिफरंट कल्चर्स की बुक्स भी थी तो एक हूज वराइटी थी तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा और एक और कुब सुथ यहां के छी वह यह थी के आप ना सिर्फ इतनी हुष कलेक्शन को देख सकते हैं you can also read any book but you will have to read all these books if you want to read within the premises of the library or even you can say within the boundary of the building not even in the lawn. So, he is a good collection of prizes in Punjab, which is a good collection of prizes. So, you can see, the Bible has a section of the Bible and the Bible has a section of the Bible. और आपको तरहां तरहां की इस्लामिक लिटेचर इस्लामिक हिस्टरी की से लिटेट बुक्स आपको मिलेंगी ये रैक्स भरे वे थे बुक्स नीचे भी पड़ी वी थी तो ये हॉल नंबर वन था और यह देखें यह जो बाइर हाल है इसमें और यह देखें हिजरे नसब कोवे कोकर राजबूथ हर आदम अलिएसलाम से रिलेट तो इट वसनियो मिले ऑफ ते हर आदम अलिएसलाम राजबूथ थे और उनका शजरे नसब लिखावा था और ये कुछ बुक्स थी इवन मिर्जा साहिबान चसी पुनू लैला मजनू से रिलेटर भी कई नौट के एक दो बुक्स बट नंबर ओफ बुक्स आपको इसके उपर मिल जाती है ये देखें ये एक और हॉल है मतलब भरी इमिया बुक्स अप्रोक्समीटली तेर थर्टी तो फुर्टी लैक्स आपको निवाग्स आपको नज़र आरी और ये देखें ये भूते कबाईल से लिटेट जाट कबाईल से लिटेट जाच रहने सब गॉम्डंडी राजपूर से लेटें भी आदम आलाइसलाम तो इन्होंने हर एक जात पात तो जात की ओरिजिनेशन कहां से हुआ कैसे वो चीज चली कितनी जात हैं कितने डिफर्ट का सिस्टम हम लोग देखते हैं विदिन दी कंट्री नॉट अक्रॉसी कंट विदिन दी कंट्री विदिन दी पॉविंस विदिन दी सिटी इवन भी सी नुमर ओफ दिफरेंट कास्ट नॉब फ दिफरेंट कल्चरज तो ये देखें आप कैलिग्राफी स्थीन देन ये स्क्रप्ट्चर बना वैकाई दियाजम मुहमद लिजना की ओपर अलामा इकपा हैं हमारा जिनकी वजह से हम लोग एक अपने अजाद अजादी फील करते हैं अजाद मुलक का तसवर जिनकी वजह से हुआ और ये देखें एक धागों से बना हुआ इसना पहले होता था कि प्रॉपरली धागों से आप बनाते थे और यूजफ बोक्स डैड लेट उस तो ये डिफरन कल्चर से और ये दिस तरहां से हुआ था यजीदों का हसना हुसान के साथ जो वाक्या है मुहर्म के दिनों में ये उसकी निरेशन लिखी हुई थी और ये देखें हैंड पेंटिंग्स ये उनका एक है कि उन्होंने किस तरहां से कुरान आयात की ये उनका रिदिंग्स एप कि आपको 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 नजर आ रहा है होली कुरान इस माई नेम लाई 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 लोग अपना एक कंप्यूटर बेस्ट सिस्टम करना चाह रहे थे तो आपको ग्राउंड पे बुक्स इस तरह पड़े भी नजर आएंगी मैं खो गए थी इन बुक्स में इन सारे एरिया में मुझे बहुत अच्छा लगा समटाइम्स आपको ये चीजे में सिकून देती हैं कुछ हटके अगर आप जब भी करते हो तो ये देखें कुछ किफ्ट्स हैं तो उनने इस तरहां से मसूर जंडी सर्दारपुर जंडी रिसर्च लाइबरेरी मेल सी इसका विसिकली नाम है और ये देखो आप लोग के कुराने पाक हंड़र केजी का कुराने पाक है और दस पारे इस तरह से हैं और जहां पर भी अल्ला वर्ड आया है फर्स्ट एंड पारा में तो उसको रेड कलर में लोगों ने दिखा हुआ है हंड़र किलो गराम मतलब धाई मन का ये कुराने पाक है माशाला से तो उसको भी उन लोगों ने इस आर्ट को भी उनने सेफ किया हुआ है ये देखें एक और आर्ट वर्क ये देखें ये डिफरंट तरह हैं कुराने पाक तो मैं जून जून देख रही थी मुझे अच्छा लग रहा था कि हर एक डिफरंट इंटरस्ट है उसने किस तरह से एक अपना काम किया किस तरह से हर एक डिफरंट छोक होता है तो इसी तरह कि कुराने पाक कि उन्होंने डिफरंट टाइप्स इन लोगों ने एक आर्ट रखा हुए सुरह फात्या को सेवन डिफरंट लेंवजीज में लिखा हुए तो उसका एक पुरा एक उसका सांपल कह लो इत ओरिजिनल उसकी बुक कह लोगों इन लोगों ने पने पास रखी विया सेव की विया आई थिंग रेडिंग की हैबिट सोशल मेडिया की वज़ा से जरा कम हो गई है जो कि मुझे एक अपने अंदर एक कमी नजर आती है मुझे नहीं आईडिया कि आप लोग इस बारे में क्या कहेंगे तो आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझे लाजमी बताइए के सोशल मीडिया के नेकिटिफ एक्सपेक्ट में कहीं है कि रिडिंग के हमारी हैबिट कम हो गई है हम लोग इतनी रीडिंग नी करते इतना दोक्टर एंड ही डाइड इन कैनाड़ा तुरो ने इसकी पिक्टर्स लगाई ही थी और इन्हें यह डिफेंट गिफ्ट्स थी मिले थे थे उन लोग ने उन गिफ्ट्स को यहां पे पोर्ट्रे किया आगा है दिफेंड अबार्स हैं डिफेंट शील्ट्स हैं कि यह देखें हैं कि बहुत दूर दूर से लोग इमन इसको देखने के लिए आते हैं कि बहुत अबार्स हैं झाल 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 बुक्स को देखके लिटरिचर को देखके अगर आप कोई बुक नहीं मिल रही है या पढ़ना चाहा रहे हैं तो आप इसको विजिट करें आप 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 य कि उसे आप झाल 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 ईयो अ Press झाल झाल more help for your nerves तो यह डाइनिंग एरिया था गेस्ट के लिए नाट फोर दी डीडर्स और यह इनके ग्रासी प्लाट्स थे इस बंदे के यह शोग रिखें के आई केम टू नो के जितने भी कुराने पाक में जिस भी दरख्त का जिन भी प्लांट्स का जिकर है उसने ट्राइ किया है कि वो उसको अपनी इस बाउंडरी में लगाए तो गुजरते वे मुझे कुछ सिमिलारिटी नहीं नजर आई मुझे बड़े एक डिफरंट जो के आपको नॉर्मली नॉर्दन एडियास में जो पोदे आपको नजर आएंगे यहां भी आपको नजर आएंगे स्काय देखें कितना आसमान क्लियर है और यह किसने चोटा से एक तलाब बनायावा है इसमें आप डक्स देखें स्कून था एक मतलब आप बोर नहीं होते हो इस जगार के अगर आप रिटिंग से बोर हो गए हो थोड़ी दिल बाई रहा हो उसके बाद अंदर जाओगे तो फिर से आप रिटिंग कर लो तो आप एक फ्रेश फिल्ड करोगे जितना हम लोग नेचर के क्लोज होते हैं उतना हम लोग स्ट्रेस फ्री होते हैं यह देखें कितना फ्री ली यह पाने पी रही है जो बड़ा अच्छा लग रहा था अल्ला ने तरहां तरहां के नेमतें दी हैं इन्सानों को जानवरों को तरहां तरहां के जानवर बनाए हैं हर एक चीज को हम लोग देखें तो अल्ला की खलकत की क्या ही बात है तो शाम का टाइम हुआ जाता था तो आपसी के सफ़र शुरू होने वाला है तो आज का दिन बस यहीं तक था आई होप आपको आज का दिन पर है अच्छा लगा होगा अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर जिएगा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और मिलते हैं किसी और दिन किसी और अच्छी सी वीडियो के साथ अच्छी से कॉंटेंट के साथ तो सूरज की किरने पड़ रही हैं बढ़ा अच्छा लग रहा था एक फ्रेश फ्रेशनस थी इन्वार्मेंट में आप स्ट्रस फ्री थे आपको इटेंशन नहीं थी तो क्य आप भी निचर के कि पास आके इस तरह से खुद को फ्रेश फील करते हैं चोटा सा फूल अपने लिए चंबेली किसको पसंद है पाथफे देखें किसने कितना अच्छा रेंच किया हुआ है गुडबाई मिलते हैं किसी और दिन बाए वाप इन रोस को देखें और फील करें कि आप भी यहां पर आना चाहेंगे